सो हेलो दोस्तों कैसो आप लोग तो यार अभी के डेट में सभी के फोन में फिंगर प्रिंट लॉक रहता है और लोग अपनी फोन में फिंगर प्रिंट लॉक लगाते भी हैं लेकिन मैं आपको बता दूँ कि अब ये फिंगर प्रिंट जो लॉक है न वो सिक्योर नहीं रहा क्योंकि अगर आप रात में सोह हुए हैं और कोई भी आप अगर आपके fingerprint पर finger touch कर दिया तो आपका जो phone का lock है वो unlock हो जाएगा और जितने भी private photo वीडियो जो भी कुछ है आपका वो सब कुछ अगला बंदा जो वो देख पाएगा तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको इनी सब देखते हुए एक ऐसे lock को लेकर आया हूँ जिसे अगर आप अपने phone में लगा लेते हैं ना किसी का बाप भी उस lock को open नहीं कर पाएगा जी हाँ वो अगर आपके phone का lock डालते हुए देख भी लेता है ना फिर भी वो आपके phone का lock open नहीं कर पाएगा इतना ज्यादा secure अब मैं आपको क्या बताओ इतना ज्यादा secure है यह lock तो आप इस lock के बारे में जरूर जानेगा बहुत ही ultimate है और आपके phone में जरूर रहना चाहिए तो चली भी ना टाइम विष्ट की करते हैं बने को start मैं राम सत्यम और आप देख रहा है टेकनिकल एक्सपर्ट वावा यूटूब चैनल तो अगर दोस्ता आप जाना चाहते हैं इस lock को तो सबसे पहले आप जो विडियो देख रहे हैं इस विडियो को कर दीजिए like के और चैनल को कर लिजिए subscribe, bell icon को दुआ कर all पे state कर लिजिए comment section में आकर अपना मन मताबिक जो भी आप comment करना चाहते हैं या फिर आपका जो भी opinion है comment section में link डालिए बिल्कुल free है आपके लिए आप चली मैं आपको बता देता हूँ उस log के बारे में कितना ज़्यादा secure है यह log तो यहाँ पर दोस्तों यह है यह log जो कि आपको अपने phone में install करना है simple मैंने इस log का जो link है वो इसी video के description में दे दिया है वहाँ से आप download कर लिजेगा क्योंकि official link आपको video के description में ही मिलेगा इस application का तो वहाँ से download करकर बस आपको इसे open करना है open करने के बाद कुछ इस तरह का interface आएगा यहाँ पर कुछ settings का आपको ध्यान देना होगा यहाँ पर देख लिए यहाँ पर है Enable Lock, यहाँ पर देख सकते हैं उपर में ही है, simple यहाँ से आपको Enable करना है, यहाँ से Allow करना है, यहाँ से Allow करने के बाद इस अप्लिकेशन को Permission देना होगा, App AI on top का, तो simple यहाँ पर Permission दे देंगे, उसके बाद हम Back करेंगे, ओके, और फिर से एक बार हम इसी Mistake से भूल गये, तो कैसे आप अपना उस Password को Recover कर पाएंगे, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे Questions मिल जाएंगे, जिसमें से आपको Childhood Name भी पुछेगा, तो यहाँ पर मैं Childhood Name जो यह डाल देता हूं सत्यमी, कि ताकि मुझे याद रहे, उसके बाद Save पर मैं क्लिक कर दू Option मिलेगा, यहाँ पर Change Security, यहाँ पर आप Change कर सकते है, Current Time, Pin Plus, Current Time, जो भी आप रखना चाहते हैं, रख लिजेगा, तो मैं यहाँ पर By Default ही रखने वाला हूं, Simple अब आपके फोन में यह कुछ जो सेट हो चुका है, अब अपने फोन को Lock कर कर कहीं पर भी रख दिजे, कहीं प पर Password उससे पुछने लगेगा, जो की वो डाल ही नहीं पाएगा, लाख अपना कोसिस कर ले, सर की उना पर डख ले, लेकिन इस Lock को वो नहीं डाल पाएगा, मैं 100% आपको Guarantee के साथ कह रहा हूं, यहाँ पर देख लिजे, यह क्या होता है, यह कैसा Lock काम करता है, यह आप स आपको बदा दू कि यह जो Lock है, वो Time के हिसाब से चलता है, यहाँ, अगर माल लिजे कि अगर अभी बज रहा है, 12 बच कर 2 मिनट, ओके, तो यहाँ पर आपको क्या डालना है, पासवर्ट, 1202, ओके, और उसी तरह से यहाँ पर एकक मिनट बाद जो पासवर्ट चेंज होते रहेगा, और अलग-अलग पासवर्ट यह पुछते रहेगा, जो कि सिर्फ आपको पता रहेगा कि अभी यहाँ पर पासवर्ट क्या डालना है, अगला बंदा मतलब कन्फ्यूज ही रहेगा, क्यारी यार, इसे मैंने देखा था कि 12 बच कर 2 मिनट, यानि कि 12 02 डू डाला थ तो यह पासवर्ट इसका होगा, लेकिन वो डालेगा, तो खुलेगा ही नहीं, क्योंकि आपको पता है कि यह सिर्फ टाइम से खुलता है, जैसे कि अभी छो बच कर 5 मिनट हो रहा है, तो 0605 यह डालना है, यहाँ पर जो भी टाइम से होगा, वही टाइम आपको डालना है, तो यह टाइम के ही मतलब कि आपका पासवर्ट रहेगा, जो भी टाइम होगा, वह पासवर्ट आपका रहेगा, सिर्फ आपको पता है और यह चीज किसी को आप मत बताइएगा, सिर्फ आप अपने फोन में रखेगा और किसी को बता रहा है नहीं, बिल्कुल आपको सेफ रखना है, बिल्कुल आपको सेफ रखना है अपना फोन, ओके, तो बहुत ही A1 अप्लिकेशन है, जरूर अपने फोन में डाउनलोड कीजिए, अगर अपने फोन को आप सेक्योर रखना चाहते हैं, एक्स्ट्रा सिक्रिटी के साथ रखना चाहते हैं, तो लिंक आपको डिस